हेलो स्टूडेंट्स, कैसे हैं आप सब? आई होप कि आप सब बहुत अच्छे हैं। चलिए बहुत बढ़िया। हमारा टॉपिक चल रहा था MODALS, और MODALS में हम कहाँ तक कंप्लीट कर चुके हैं? शुड तक कंप्लीट कर चुके हैं, ठीक है। तो जो डायरेक्ट आज का लेक्चर देखते हैं स्टूडेंट्स, पहले के लेक्चर्स कंप्लीट कर लेना, ओके। MODALS टॉपिक के उससे पहले जितने भी लेक्चर्स हो चुके हैं, क्योंकि मैं आपको एक सीक्वेंस में पढ़ा रही हूँ कि जिससे आपकी एक जो है वो नॉलेज जो है आपकी वो एक अच्छे प्रॉपर तरीके से आप गेन कर पाएंगे उसको, ठीक है। तो आप पहले टेंस देखिए, फिर जो भी आपके टॉपिक्स हुए हैं सीक्वेंस में उनको देखते चलिए, तभी आप आज का लेक्चर देखना तो आपको ज़्यादा चीज़ें जो हैं वो ज़्यादा अच्छे से समझ में आएंगी, ठीक है। तो हमारा टॉपिक चल रहा था MODALS, और MODALS में शुड तक हमारा कंप्लीट हो गया। नेक्स्ट हेडिंग डालिए, that is Must. Next heading डालिए, that is Must, okay. Partial modals मैं आपको करवा चुकी हूँ, और पार्शियल MODALS में मैंने आपको छुड़वाया था Has to, Have to and Had to. उसके लिए मैंने आपको बोला था कि हम उसको Must के साथ देखेंगे, क्योंकि वो जो ये सेंस है वो एक जैसे ही देते हैं, डिफरेंस क्या है वो हम जानेंगे आज यहाँ पे, ठीक है। तो हमने Must स्टार्ट करना है, और ये जो Must है ये आपका Pure मॉडल है। क्या डिफरेंस था Pure मॉडल और पार्शियल मॉडल में? पार्शियल MODALS जो थे वो मेन वर्ब की तरह भी काम कर सकते थे, हेल्पिंग वर्ब की तरह भी काम कर सकते थे, और हमने देखा था जो यूज टू था वो हमारा एडजेक्टिव की तरह भी यूज़ हो रहा था, ओके। तो ये सारी चीज़ें थी। लेकिन Pure MODALS का मतलब क्या है कि जो सिर्फ MODALS की तरह ही काम करेंगे, हेल्पिंग वर्ब की तरह ही काम करेंगे, उनको हम Pure MODALS कह देते थे, ठीक है। तो हम प्योर, Pure मॉडल स्टार्ट कर चुके थे, तो आज हम देखेंगे Must, ओके। तो Must अगर हम देखें तो जो हम Must यूज़ करते हैं स्टूडेंट्स, हम देखें तो प्रेजेंट टाइम के लिए यूज़ करते हैं, है ना। प्रेजेंट टाइम का कहने का मतलब क्या है कि अगर मैं बोल रही हूँ कि यू Must गो देयर, कि आपको वहाँ जाना चाहिए, तो आप हम क्या कर रहे हैं, कंपल्शन कर रहे हैं या ऑर्डर दे रहे हैं, कुछ ऐसी चीज़ें कर रहे हैं, ठीक है। तो that means कि ऐसा तो नहीं है कि मैं पास्ट के लिए ये बोलूँगी कि यू Must गो देयर, तो तब तो हमें क्या बोलना चले, बोलना पड़ेगा कि you Must have gone there, कि तुम्हें वहाँ जाना चाहिए था, या फिर हम बोलेंगे you should have gone there, कि तुम्हें वहाँ जाना चाहिए था। तो ये डिफरेंस आ जाता है थोड़ा सा, ठीक है। तो आपको ये चीज़ें थोड़ी सी ध्यान में रखनी है कि जब आपको पास्ट के लिए बोलना है तो आप किस तरीके से बोलेंगे। ये जो मैंने हैव लगवाया है, आपको वर्ब की थर्ड फॉर्म लगवाया है, ये मैं शुरू से ही कंडीशनल इंटेंशन ऑफ स्पीकर के टाइम से ही आपको बताती आ रही हूँ। तो जिन्होंने सीरीज़ में आप लेक्चर्स देखे हैं सारे, उनको पता होगा कि मैं क्या बात कर रही हूँ। दोबारा से उन चीज़ों को एक्सप्लेन नहीं करूँगी, पहले आप पहले के लेक्चर्स देखिए, फिर आप आज का लेक्चर देखना, आपको बिल्कुल चीज़ें आराम से तरीके से समझ में आएंगी। कोई भी अगर नई चीज़ होगी तो वो मैं डेफिनेटली बहुत डिटेल में आपको बताऊंगी, लेकिन जो चीज़ें मैं ऑलरेडी बता चुकी हूँ, मेरी रिक्वेस्ट है स्टूडेंट्स आप लोगों से कि पहले के लेक्चर्स ज़रूर देखें ताकि आपको चीज़ें जो हैं वो सीक्वेंस में समझ में आए, अच्छे से समझ में आए, ठीक है। तो हमने बात की कि जो Must है, एक तो हम बात क्या की हमने कि प्रेजेंट टाइम के लिए हम इसको यूज़ करते हैं कि हमें ऑर्डर देना है, ठीक है, किसी को कोई कंपल्शन करना है, तो कोई भी ऐसी कोई हमें स्ट्रॉन्ग वे से कोई चीज़ कहनी है तो हम Must यूज़ करते हैं। जैसे कि मैं बात करूँ रूल्स और रेगुलेशंस की, ठीक है, तो उसमें आप देखेंगे हमेशा ही क्या यूज़ हुआ होता है, Must यूज़ हुआ होता है। तो वो सारी प्रेजेंट टाइम की बात है, ऐसा नहीं है कि पास्ट के लिए उस पास्ट के रूल्स कोई पास्ट का कोई रूल था उसके लिए उसने Must यूज़ किया हो, ऐसा नहीं है। तो हम Must जब यूज़ करते हैं तो कैसी बात करते हैं, प्रेजेंट टाइम की बात करते हैं नॉर्मली, ठीक है। आगे जब डिटेल में Must को जानेंगे तो आपको चीज़ें अपने आप समझ में आएंगी। ओके, तो सबसे पहला पॉइंट लिखिए इसमें, सबसे पहला कॉन्सेप्ट आपका जो है, तो Must से आप क्या करते हैं, या तो कोई ऑर्डर देते हैं, ठीक है, और ऑर्डर अगर दे रहे हैं that means कि वो एक टाइप का क्या है, एक टाइप का कंपल्शन है। अगर आप किसी को ऑर्डर दे रहे हैं तो वो एक टाइप का कंपल्शन ही तो है, ठीक है। तो आप ऑर्डर बोल दीजिए उसको, कंपल्शन बोल दीजिए, या फिर मैं अगर बोलूँ नेसेसिटी, नेसेसिटी का मतलब क्या होता है, ज़रूरत, ठीक है। तो अगर आप किसी चीज़, किसी भी काम को, कोई भी चीज़ है जो वो अनिवार्य कर रहे हैं किसी के लिए, कंपल्सरी कर रहे हैं, किसी की ज़रूरत है, नेसेसिटी है, तो उनके लिए हम क्या यूज़ कर सकते हैं, Must यूज़ कर सकते हैं, ठीक है। फॉर एग्जाम्पल अगर मैं आपको बोलूँ, अगर मैं आपको बोलूँ कि you must go there, you must go there, कि तुम्हें वहाँ जाना है, तुम्हें वहाँ जाना है, you must go there. तो अगर आप बोलेंगे, आप इसको कंपल्शन भी बोल सकते हैं, आप इसको ऑर्डर भी बोल सकते हैं, और ये नेसेसिटी भी है कि आपको ऐसा करना है। ओके, अगर इसी सेंटेंस को मैं बोल देती कि you should go there, तो अब सेंटेंस ये भी गलत नहीं है, सेंटेंस तो ये भी गलत नहीं है, लेकिन अब ये ऑर्डर नहीं है, कोई कंपल्शन नहीं है, आपने सिर्फ क्या कर दिया, सलाह दे दी, एडवाइस दे दी। तो इन चीज़ों का आपको ध्यान रखना है कि जब उसने जो, जो भी मॉडल यूज़ किया है उसी के अकॉर्डिंग उसकी सेंस जो है वो आपके पास निकल के आ जाएगी। तो एक में तो आप ऑर्डर दे रहे हैं, या फिर मैं बोलूँ कि आपने कंपलसरी कर दिया चीज़ों को, और जैसे ही मैंने मॉडल को चेंज किया तो वो एक एडवाइस बन गई, एक सजेशन बन गया, सलाह बन गई, ठीक है। तो ये चीज़ें आपको जो है वो ध्यान रखना है कि किस तरीके से हमें सेंटेंस में कौन सा मॉडल यूज़ करना है। ये तो देखो दोनों ही यूज़ हो गए कि अगर हम बात करें Must भी यूज़ कर लिया हमने, शुड भी यूज़ कर लिया, उसकी सेंस जो है वो चेंज हो गई, एक में ऑर्डर की सेंस बन गई और एक में सजेशन की सेंस बन गई, ठीक है। तो इन चीज़ों का आपको थोड़ा सा जो है ध्यान रखना है और साथ साथ नोट भी करती चलिए ताकि आपको दिक्कत ना हो, ठीक है। तो इस, इस सेंटेंस में आपने देखा कि आपने दोनों ही यूज़ कर लिए, लेकिन अब मुझे बताना अगर मैं आपको एक सेंटेंस लिखूं तो उसमें आप क्या यूज़ कर सकते हैं। तो सेंटेंस लिखिए, all the students dash carry their books in the next class. All the students, all the students dash carry their books in the next class. All the students dash carry their books in the next class. अब मुझे बताइए, क्या अभी आप यहाँ पे शुड, शुड फिल कर सकते हैं? नहीं कर सकते, क्योंकि अब हम देखेंगे तो कोई टीचर ही तो ये बात बोल रहा होगा ना, तो वो यहाँ पे क्या यूज़ करेगा, Must यूज़ करेगा, क्योंकि आप ऑर्डर दे रहे हैं, कंपल्शन कर रहे हैं स्टूडेंट्स के लिए, ठीक है, कंपल्सरी कर रहे हैं आप स्टूडेंट्स के लिए कि आपको जो है नेक्स्ट क्लास में अपनी बुक्स जो है वो लेके आनी है। तो अब आप शुड नहीं कर सकते, ठीक है। तो आपको वो सिचुएशन ही ऐसे देगा सेंटेंस में, एग्जामिनर आपको सिचुएशन ही ऐसे देगा सेंटेंस में कि जिससे आपको समझ में आ जाएगा कि आपको कौन सा मॉडल यूज़ करना है, ठीक है। लेकिन वो आप तभी कर पाएंगे जब आपने MODALS को डिटेल में पढ़ा होगा। और मैं फिर बोल रही हूँ स्टूडेंट्स कि आपको कॉन्सेप्ट्स समझने हैं, रूल्स नहीं रटने हैं, क्योंकि आज कॉम्पिटिशन इतना हाई हो चुका है कि उसमें क्या होता है कि आप अगर कोई क्वेश्चन सॉल्व कर रहे हैं तो अगर आपने रूल रटा हुआ है तो उसमें क्या होता है कि आप नहीं सॉल्व कर पाते हैं अगर उसने थोड़ा सा क्वेश्चन को घुमा के दे दिया है तो, ठीक है। तो इस चीज़ का आपको इसमें ध्यान रखना है, तो नोट करते चलिए, देन हम बात करते हैं। ओके, चलिए एक सेंटेंस और देखिए। अगर मैं आपको बोल दूं कि यू Must, रब कर रही हूँ इसको, नोट कर लेना, स्क्रीनशॉट ले लिया होगा आप लोगों ने। तो अगर मैं बोलूँ कि you Must, you Must take rest now, you Must take rest now, ठीक है। और एक मैं बोल रही हूँ कि you should take rest now, you should take rest now. अब देखो, हम ये थोड़ी कह रहे हैं कि हम उसको, उसके लिए हमने ऑर्डर कर दिया, उसके लिए हमने कंपल्शन कर दिया। इसमें क्या है, दे तो हम सजेशन ही रहे हैं, दे तो हम सजेशन ही रहे हैं, लेकिन हमारा कहने का तरीका कैसा है, बहुत ही स्ट्रॉन्ग है। कि मान लो हमें कोई बीमार दिख रहा है, ठीक है, किसी की हालत हमें बहुत ख़राब दिख रही है, तो हम क्या कहते हैं कि अब तुम्हें आराम करना ही चाहिए। घर पे कहते हैं ना कि अब तुम कोई काम नहीं करोगे, अब तुम्हें आराम करना है, पहले अपनी सेहत की तरफ देखो। दैट मीन्स कि हमारा वे कैसा है, स्ट्रॉन्ग वे है कहने का। अब ये थोड़ी कह देंगे कि हमने उसको ऑर्डर दे दिया कि रेस्ट करो, तुम रेस्ट करो, नहीं, दे तो हम सजेशन ही रहे हैं, लेकिन कैसा वे है हमारा, स्ट्रॉन्ग वे है। और इस जब ये हमने बोला you should take rest now कि आपको अब आराम कर लेना चाहिए, दैट मीन्स हमने कैजुअल वे में बोल दिया, नॉर्मल वे में बोल दिया कि उसको सजेशन तो दी हमने, लेकिन सिर्फ एक नॉर्मल वे में कि वो रेस्ट करे चाहे ना करे, डजेंट मैटर, हमें फ़र्क नहीं पड़ता, हमने उसको बोल दिया। लेकिन जब हमने Must लगा के बोला, दैट मीन्स कि हमारा जो वे है वो कैसा है, बहुत स्ट्रॉन्ग है कि उसे ये काम करना ही चाहिए, ठीक है। तो ये डिफरेंस है आपका दोनों चीज़ों में, तो इनको नोट करते चलना स्टूडेंट साथ साथ, ताकि आपको ये चीज़ें ध्यान रहें। क्लियर है? चलिए तो नेक्स्ट पॉइंट लिखिए आपका, ये था आपका फर्स्ट कॉन्सेप्ट। सेकंड कॉन्सेप्ट लिखिए अजम्पशन।
अजम्पशन। ओके, अजम्पशन का क्या मतलब होता है? कोई चीज़ अज्यूम करना, कोई चीज़ अज्यूम करना, और वो भी कैसी अजम्पशन होगी? बहुत ही स्ट्रॉन्ग अजम्पशन होगी, बहुत ही स्ट्रॉन्ग अजम्पशन होगी, ठीक है। तो उसके लिए हम क्या यूज़ कर लेते हैं? Must यूज़ कर लेते हैं। कैसे? फॉर एग्जाम्पल अगर मैं आपको बोलूं कि she, she stays in five star hotels, she stays in five star hotels, she must be rich, she stays in five star hotels, she must be rich. तो हमारी बहुत स्ट्रॉन्ग अजम्पशन, हम क्या कह रहे हैं कि वो कहाँ रुकती है? फाइव स्टार होटल्स में रुकती है, तो भाई वो अमीर है, बहुत अमीर है, वो अमीर है, तो इसीलिए तो वो फाइव स्टार होटल्स में रुक पा रही है। तो that means कि जो हमारी अजम्पशन है वो बहुत ज़्यादा स्ट्रॉन्ग है, इसलिए हमने ये नहीं बोलेंगे कि she should be rich या she may be rich, might तो बहुत ही कम पॉसिबिलिटी दिखाता है तो she might be rich, ऐसा नहीं कर सकते हम। तो हम जब हमारी अजम्पशन बहुत ही स्ट्रॉन्ग है, मतलब कि उसका डे टू डे लाइफ देख के, तो हम ये एजम्पशन कर सकते हैं कि वो क्या दिखाने की कोशिश कर रहे हैं, तो Must हम यहाँ पे यूज़ करेंगे जब हमारी अजम्पशन क्या हो, बहुत ही स्ट्रॉन्ग हो, ठीक है। तो उस टाइम पे हम क्या यूज़ करते हैं? Must यूज़ करते हैं। और भी एग्जांपल्स देखिए इसके, मैं और एग्जांपल्स बताती हूँ आपको। फॉर एग्जांपल अगर मैं आपको बोल दूँ, अगर मैं आपको बोलूँ कि he, he must be your brother, he must be your brother, कि मान लो कि दो भाई बहन खड़े हैं और वो मतलब इस तरीके से बात कर रहे हैं कि हमें लग रहा है कि भाई वो पक्का उसका भाई है, तो हम क्या बोलते हैं कि he must be your brother, कि वो पक्का तुम्हारा जो है वो भाई था। That means हमारी अजम्पशन कैसी है? बहुत स्ट्रॉन्ग अजम्पशन है। ऐसे ही हम बोलते हैं कि you must be joking, you must be joking, कि तुम मजाक कर रहे हो। That means कि हमारी अजम्पशन कैसी है? बहुत ही स्ट्रॉन्ग है। जब हमें किसी चीज़ पे बिलीव नहीं होता है, ठीक है, किसी चीज़ पे हम विश्वास नहीं कर पा रहे हैं किसी बात पे, तो हम कहते हैं कि यार तू पक्का मजाक कर रहा है, बोलते हैं ना ऐसे कि यार तू पक्का मजाक कर रहा है। That means हमारी अजम्पशन, हम जो सोच रहे हैं, हमारी अजम्पशन जो है वो बहुत ही स्ट्रॉन्ग है। और जब हमारी अजम्पशन बहुत स्ट्रॉन्ग होती है तो हम क्या यूज़ करके बात को बोलते हैं? Must यूज़ करके बात को बोलते हैं, ठीक है। नोट डाउन कीजिए, स्क्रीनशॉट लीजिए, फिर हम आगे बात करते हैं। क्लियर है? ओके, चलिए अब सेकंड, नेक्स्ट पॉइंट देखिए, जो भी आपका नंबर चल रहा है वो लिख लेंगे। नेक्स्ट पॉइंट में अभी मैंने आपको स्टार्टिंग में भी बताया था कि Must हम यूज़ करते हैं रूल्स एंड रेगुलेशंस के लिए। किसके लिए यूज़ करते हैं? रूल्स एंड रेगुलेशंस के लिए। तो जब भी हमें कोई रूल बनाना है, कोई रेगुलेशंस हैं, तो उनमें हम हमेशा ही क्या यूज़ करते हैं? Must यूज़ करते हैं। फॉर एग्जाम्पल अगर मैं आपको बोलूँ कि candidates, candidates must write in ink, candidates must write in ink, ठीक है, कि उन्हें लिखने के लिए क्या यूज़ करना है, पेन यूज़ करना है। इसका मतलब ये है कि उसको क्या यूज़ करना है, पेन यूज़ करना है। तो यहाँ पे अब आप शुड थोड़ी ना कर सकते हैं, या यहाँ पे कोई और मॉडल आप थोड़ी ना यूज़ कर सकते हैं, हम तो रूल बना रहे हैं। क्योंकि जो भी आपको देखो, जब आप एडमिट कार्ड निकलवाते हैं उसमें जो आपको इंस्ट्रक्शंस गिवन होती हैं, जो हमें फॉलो करनी होती है, कभी भी ध्यान देना जो इंग्लिश मीडियम के स्टूडेंट्स हैं वो आप कभी भी देखना उसमें आपको Must ही लिखा हुआ मिलेगा। दैट मीन्स कि वो आपके लिए कोई एडवाइस नहीं है, कोई सजेशन नहीं है, वो आपके लिए ऑर्डर है, एक टाइप के रूल और रेगुलेशन बनाए गए हैं, इंस्ट्रक्शंस दी गई हैं जो कि किसमें दी जाती हैं, Must के अंदर दी जाती हैं। ऐसे ही अगर मैं आपको बोल दूं, ऐसे ही अगर मैं आपको बोल दूं कि you must, you must follow the traffic rules, you must follow the traffic rules, कि आपको जो ट्रैफिक रूल्स हैं वो फॉलो करने हैं, ठीक है। तो दैट मीन्स कि ये क्या है, एक टाइप का रूल बनाया है हमने। ऐसे ही अगर हम बोलें कि all the students, all the students must appear in the examination, all the students must appear in the examination, कि एग्ज़ाम में अपीयर होना ही है। मान लो कॉलेज में बोल दिया गया, स्कूल में बोल दिया गया कि सभी स्टूडेंट्स को एग्ज़ाम देना है, तब भी हम क्या लगाते हैं वहाँ पे, Must यूज़ करके हम बात बोलते हैं। तो जब भी हम बात किसकी करते हैं, रूल्स या रेगुलेशंस की, तो वो जो है Must यूज़ करके बनता है। दूसरी एक चीज़ और ध्यान रखना, जो रूल और रेगुलेशन है वो आपका पॉजिटिव में भी बन सकता है और नेगेटिव में भी बन सकता है, है ना। क्योंकि हम ये रूल्स एंड रेगुलेशन में ये भी तो कह सकते हैं ना कि Must नॉट, कि आपको ये काम नहीं करना है, है ना। जैसे कि हम, जैसे मैं अभी एग्जांपल्स एडमिट कार्ड की बात कर रही थी, उसमें कुछ इंस्ट्रक्शन आपकी नेगेटिव में भी होती हैं कि आपको इयररिंग्स नहीं पहन के आने हैं, आपको आपके पास कोई इलेक्ट्रिक गैजेट नहीं होना चाहिए, ठीक है, आपको वॉच नहीं पहननी है, आपको ये चीज़ नहीं पहननी है। तो वहाँ पे ऐसे थोड़ी है कि वो Must की जगह पे कुछ और कर देते हैं, नहीं। तो रूल्स एंड रेगुलेशन जो है वो आप पॉजिटिव में भी बन, बन सकते हैं हमारे और नेगेटिव में भी बन सकते हैं। तो उसमें कुछ ऐसा नहीं है कि वहाँ पे हम कुछ और कर देंगे, सिर्फ हम क्या कर देंगे, Must नॉट यूज़ कर लेंगे, ठीक है। साथ साथ नोट जरूर करते चलना स्टूडेंट्स, वरना आपको दिक्कत आएगी। फॉर एग्जाम्पल अगर मैं बोलूँ कि you, you must not cross the road when the light is red, ठीक है, कि जब सिग्नल जो है वो रेड है उस टाइम आपको क्या नहीं करना है, रोड क्रॉस नहीं करना है। तो ये भी तो एक टाइप का रूल ही है कि जब रेड लाइट है तो आपको रोड जो है वो क्रॉस नहीं करना है। तो ऐसा थोड़ी ना है कि हम Must की जगह पे कुछ और यूज़ कर लेंगे, Must Must ही रहेगा, लेकिन हमने नेगेटिव में रूल बनाया है इसलिए हमने और क्या ऐड कर लिया इसमें, नोट और ऐड कर लिया, ठीक है। तो ये था आपका रूल्स एंड रेगुलेशन का कॉन्सेप्ट। आई थिंक ये आपको समझ में आ गया है। नोट कीजिए इसको, स्क्रीनशॉट लीजिए इसका, फिर बात आगे करते हैं।
क्लियर है सभी को? चलिए नेक्स्ट पॉइंट देखते हैं अब। अब नेक्स्ट पॉइंट देखिए हम क्या कहना चाह रहे हैं कि अगर मैं आपको बोलूं, अगर मैं आपको बोलूं, लिखिए Must प्लस में हैव प्लस में वर्ब की थर्ड फॉर्म, Must प्लस में हैव प्लस में वर्ब की थर्ड फॉर्म, ये आपको किस टाइप की सेंस देता है? परफेक्ट की सेंस देता है, ठीक है, परफेक्ट की सेंस देता है। और मैंने आपको फर्स्ट लेक्चर में, टेंस का जो हमारा फर्स्ट लेक्चर था, जो हमारी बिगनिंग थी, वहाँ पे मैंने आपको परफेक्ट का मतलब बताया था। परफेक्ट का मतलब क्या होता है कि जो काम है वो पूरे तरीके से कंप्लीट हो चुका है, उसको हम क्या बोलते हैं? परफेक्ट बोलते हैं, ठीक है। इस चीज़ को डिटेल में समझने के लिए पहले आप टेंस लेक्चर से देखना स्टार्ट करेंगे, जो जिन्होंने नहीं देखे हैं क्वेश्चंस, ठीक है। ओके, चलिए तो हम बात करें Must हैव प्लस में वर्ब की थर्ड फॉर्म हमें किसकी सेंस देता है? परफेक्ट की सेंस देता है। कैसे? फॉर एग्जाम्पल अगर मैं बोलूँ कि यू, अगर मैं आपको बोलूँ कि you, you are happy, you are happy, so I think, I think your friends, I think your friends must come. You are happy so I think your friends must come. अब ये कह रहे हैं हम अगर कि your friends, your friends must come, इसका मतलब तो क्या है, तुम्हारे फ्रेंड्स को आना है। लेकिन हम ये तो नहीं कहना चाह रहे, अगर पूरा सेंटेंस पढ़ेंगे तो हम कह रहे हैं कि भाई तुम खुश हो, इसका मतलब ये है कि जो तुम्हारे फ्रेंड्स हैं वो आए हुए हैं, या हम बोले कि तुम्हारे फ्रेंड्स जो हैं वो आ चुके हैं, दोनों ही चीज़ें हैं। और मैंने आपको पहले भी बोला चुका है, चुके हैं, चुके हैं, नहीं देखना हमें, ओके। तो अगर मैं बोलूँ कि भाई तुम खुश हो तो ऐसा लगता है, ठीक है, कि आ-, ऐसा लगता है कि तुम्हारे जो फ्रेंड्स हैं वो आए हुए हैं, तो हमें क्या करना पड़ेगा, Must कम की जगह पे क्या करना पड़ेगा, Must हैव कम। ये बात स्टूडेंट्स मैंने आपको पहले भी बताई है कि जब भी आप मॉडल को काटेंगे तो मॉडल के साथ आपको वर्ब की फर्स्ट, मॉडल के साथ आपके जो भी आगे वर्ब गिवन है उसको भी काटेंगे। कभी भी आप हेल्पिंग वर्ब को अगर काट रहे हैं तो उसके साथ मेन वर्ब भी कटेगी, क्योंकि जैसे ही हैव आया तो यहाँ वर्ब की थर्ड फॉर्म है, यहाँ पे जो कम है वो वर्ब की फर्स्ट फॉर्म है, और यहाँ पे जो कम है वो वर्ब की थर्ड फॉर्म है। तो वर्ब की फॉर्म्स जो हैं वो चेंज हो जाती हैं। तो कभी भी किसी भी सेंटेंस में अगर आपको हेल्पिंग वर्ब को काटने की ज़रूरत महसूस हो रही है तो उसके साथ में मेन वर्ब को भी काटें, क्योंकि जब आप कोई और हेल्पिंग वर्ब वहाँ पे यूज़ करेंगे तो उसके अकॉर्डिंग मेन वर्ब की फॉर्म भी चेंज हो जाएगी। तो कभी भी ये ना सोचें कि सिर्फ उसको एक हेल्पिंग वर्ब को काट दें और मेन वर्ब पे हम ध्यान ना दें, ठीक है। तो इस चीज़ का आपको ध्यान रखना है। तो ये किसके कैसी सेंस दी इसने, परफेक्ट की सेंस दी। एक और सेंटेंस लिख लीजिए। अगर मैं आपको बोलूँ कि you seem worried so I think you must do something wrong. You seem worried so I think, You must do something wrong, you must do something wrong. अब देखो मैं कह रही हूँ you must do something wrong, इसका मतलब तो क्या हो जाएगा कि मैं ऑर्डर दे रही हूँ कि तुम्हें कुछ गलत करना है, लेकिन सेंस तो ये नहीं आ रही हमें सेंटेंस की। अगर हम सेंटेंस पढ़े कि भाई तुम क्या कर रहे हो, तुम दुखी मतलब चिंता में दिख रहे हो, वरिड, तो मुझे लगता है कि तुमने कुछ गलत किया है, तुमने कुछ गलत किया है, तो हमें क्या करना पड़ेगा, Must हैव डन। क्या करना पड़ेगा, Must हैव डन, कि तुमने कुछ गलत किया है इसलिए तुम चिंता में दिख रहे हो। ठीक है, तो I think ये वाला जो पॉइंट है ये सबको क्लियर है, जो चीज़ मैं आपको बताना चाह रही थी। ठीक है, ओके ग्रेट। तो इसके बाद लिखिए जो मैंने आपको पार्शियल MODALS में नहीं कराया था, पार्शियल मॉडल में मैंने आपको छुड़वाया था Has to, Have to and Had to, उनके बारे में देख लेते हैं। ठीक है, Must तो चल ही रहा है आपका, Must तो चल ही रहा है, लेकिन मैंने आपको पार्शियल मॉडल में छुटवाया था Has to, Have to and Had to, Has to, Have to and Had to. अब देखो ये तीनों हैं, Has to, Have to और Had to. मैंने आपको क्यों छुड़वाया था, क्योंकि Must भी कंपल्शन के लिए यूज हो रहा था, और जो ये तीनों आपके MODALS हैं, हम इनको पार्शियल MODALS क्यों बोल रहे हैं, क्योंकि हैज़ हैव जो है वो आपका मेन वर्ब की तरह भी यूज़ हो जाता है, हैज़ हैव जो है वो आपका मेन वर्ब की तरह भी यूज़ हो जाता है, और हैज़ हैव जो है वो आपका हेल्पिंग वर्ब की तरह भी यूज़ हो रहा है, इसलिए हम इसको पार्शियल मॉडल बोल देते हैं। ठीक है, तो हमने कहा कि Has to, Have to और Had to ये भी आपका क्या शो कर देते हैं, कंपल्शन शो कर देते हैं। ठीक है, कि ज़रूरी कि ये आपको काम करना ही है, आप ऑर्डर बोल दीजिए चाहे कुछ भी बोल दीजिए। तो अगर हम इन दोनों में से बात करें Has to और Have to की, तो हमें पता है कि ये कैसे टाइम के लिए यूज़ होते हैं, प्रेजेंट टाइम के लिए यूज़ होते हैं। Has to और Have to कैसे टाइम के लिए यूज़ होते हैं, प्रेजेंट टाइम के लिए यूज़ होते हैं, जो मैंने स्टार्टिंग में आपको डिस्कस किया था। अगर Had to की हम बात करें तो ये कैसे टाइम के लिए यूज़ होता है, पास्ट टाइम के लिए। हमें सब सबको पता है कि हैड जो है वो पास्ट फॉर्म होती है हैव की। ठीक है, तो ये दोनों जो है वो प्रेजेंट टाइम के लिए यूज़ होंगे और Had to किसके लिए यूज़ होगा, पास्ट टाइम के लिए यूज़ होगा। कैसे, फॉर एग्जाम्पल हमने लिखा था कि यू Must गो देयर, तुम्हें वहाँ जाना है, ये सेंटेंस किया था हमने सबसे पहले। तो इसमें हमने बोला था कि हम ऑर्डर दे रहे हैं या कंपल्शन कर रहे हैं, कंपल्सरी कर रहे हैं किसी के लिए ये चीज़। तो इसी में अगर मैं ये बोल दूं कि you Have to go there, You have to go there, कि तुम्हें वहाँ जाना है। मीनिंग तो जो है वो सेम है, मीनिंग में तो कोई डिफरेंस नहीं आ रहा है, मीनिंग में तो कोई डिफरेंस नहीं आ रहा है, बात तो हम सेम ही बोल रहे हैं, बात तो हम सेम ही बोल रहे हैं, तो डिफरेंस क्या है दोनों में? देखिए हमने बोला कि you must go there, हमें दिख रहा है ये एक कंपल्शन है, ठीक है, ये एक ऑर्डर है। लेकिन जैसे ही हमने बोला, हमने नॉर्मल सेंस में, नॉर्मल सेंस में बोला कि you must go there, you must go there, that means कि ठीक है भाई कंपल्सन, कंपल्शन किया है हमने। लेकिन नीचे वाले सेंटेंस को अगर मैं बोल रही हूँ कि you have to go there, you have to go there, that means कि कंपल्शन तो है ही, कंपल्शन तो है ही, लेकिन साथ में क्या है, एक्सटर्नल फोर्स, या फिर आप बोल सकते हैं कि ये एक टाइप का कैसा एक्शन है, फोर्स्ड एक्शन, कि तुम्हें ये काम करना ही पड़ेगा, तुम्हें ये काम करना ही पड़ेगा, कि तुम्हें वहाँ जाना ही पड़ेगा। तो एक एक्सटर्नल फोर्स है। ऊपर वाला भी कंपल्शन है, हमने बोल दिया you must go there, और एक मैं बोल रही हूँ you have to go there. Difference समझ में आया? कंपल्शन तो है ही दोनों। सिर्फ देखो एग्जाम में, एग्जाम में ना तो ये सेंटेंस गलत है और ना ही ये सेंटेंस गलत है, दोनों ही अपनी अपनी जगह पे सही हैं, दोनों ही एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से दोनों ही सेंटेंस सही है। लेकिन अगर हम डेली लाइफ की बात करें तो हमें एक अलग से स्पीकिंग में डिफरेंस समझ में आता है कि दोनों में डिफरेंस क्या है जब हम बात बोल रहे हैं, ठीक है। तो सिर्फ बोलने का डिफरेंस है, सिर्फ बोलने का डिफरेंस है। एग्जाम में अपनी अपनी जगह पे दोनों ही सेंटेंस सही हैं, लेकिन हमें ये चीज़ समझ में आनी चाहिए कि हम इसको एक फोर्स्ड एक्शन बोलते हैं, एक एक्सटर्नल फोर्स होता है हमारा, हम फोर्स दे के किसी चीज़ को कहते हैं, ठीक है। तो हमने वहाँ पे क्या यूज़ कर लिया, हैव कर लिया। अगर यू की जगह पे मान लो शी होता तो हम क्या कर देते, she has to go there, क्योंकि शी के साथ हम हैज़ यूज़ करते हैं। ये डिफरेंस सबको पता है बेसिक सा कि हैज़ कब यूज़ होता है, हैव कब यूज, यूज़ होता है। तो सिर्फ यही डिफरेंस है स्टूडेंट, कंपल्शन तो दोनों ही हैं, तो अपनी अपनी जगह पे दोनों ही सही हैं। ऐसा नहीं करना कि Must को काट के मैं एग्जाम में Have to कर दूं या Have to को काट के मैं एग्जाम में Must to कर दूं, ये नहीं करना आपको, ठीक है। मीनिंग तो दोनों ही सेम दे रहे हैं, लेकिन Have to जब बोल रहे हैं, जब एक एक्सटर्नल फोर्स हम यूज़ कर रहे हैं, एक बाहरी फोर्स हम यूज़ कर रहे हैं, ठीक है, यही डिफरेंस है दोनों में। तो इसको नोट डाउन कर लीजिए, फिर हम आगे बात करेंगे। क्लियर है सभी को? ग्रेट, चलिए अब आगे देखते हैं। अब मुझे बताना कि कहाँ पे तो Has to Have to modal का काम कर रहे हैं और कहाँ पे वो मेन वर्ब है। फॉर एग्जाम्पल अगर मैं आपको बोल दूं कि I have, I have some work to do, I have some work to do, और एक मैं लिख रही हूँ I have to do some work, I have to do some work, ठीक है। एक और सेंटेंस लिखिए, he He had to do that work, he had to do that work, ठीक है। तो अब देखिए अगर हम पहला सेंटेंस देखें कि I have some work to do, that means मेरे पास कुछ काम है करने के लिए, मेरे पास कुछ काम है करने के लिए। तो यहाँ पे हमने हैव देखा कि हैव किसका काम कर रहा है, मेन वर्ब का, और ये है वर्ब की फर्स्ट फॉर्म, दैट मीन्स कि यहाँ पे ये क्या है, मेन वर्ब, कि मेरे पास कुछ काम है करने के लिए। लेकिन नीचे वाले में मैं क्या कह रही हूँ, I have to do some work, मुझे कुछ काम करना पड़ेगा, मुझे कुछ काम करना है, कुछ कैसे किसी भी तरीके से बोल लीजिए, ठीक है। दैट मीन्स एक एक्सटर्नल फोर्स है। तो यहाँ पे जो Have to है वो किसका काम कर रहा है, मॉडल का काम कर रहा है, हेल्पिंग वर्ब का काम कर रहा है, प्रेजेंट की बात कर रहे हैं हम। लेकिन जैसे ही मैंने Had to लगा दिया दैट मीन्स हम पास्ट की बात कर रहे हैं। तो he had to do that work, उसे वो काम करना चाहिए था, उसे वो काम करना चाहिए था या उसे वो काम करना पड़ा, किसी भी तरीके से आप बोल सकते हैं। तो he had to do that work, that means कि यहाँ पे जो हैड है या फिर Had to मैं बोलूँ तो वो क्या है, मॉडल का काम कर रहा है। डिफरेंस समझ में आया सभी को? किसी को कोई डाउट आ रहा है तो आप कमेंट सेक्शन में मुझे मैसेज ड्रॉप कर सकते हैं, ठीक है। तो आपका डाउट जो है वो ज़रूर लिया जाएगा। अगर मुझे ये लगेगा कि क्लास में दोबारा कराने की ज़रूरत है, स्टूडेंट को समझ में नहीं आ रहा, तो क्लास में वो चीज़ दोबारा भी कराई जाएगी। क्लियर है? नोट कीजिए, फिर बात करते हैं आगे। चलिए दो सेंटेंस और लिखिए, आपको ज़्यादा क्लियर हो जाएगा। अगर मैं आपको बोलूँ कि आई Must या फिर Have to do this work today, I Must या फिर Have to do do to do this work today, अब बताइए क्या आएगा। पॉज करके वीडियो को देन आप इसको चेक करें। आई Must या फिर Have to do do to do this work, तो Must भी करेक्ट है बिल्कुल। I Must do this work today कि ये काम भाई मुझे आज ही करना है, कंपल्शन लगा लो आप, किसी भी तरीके से लगा लो कि ये काम मुझे आज ही करना है। और एक मैं बोलूँ I Have to do this work today कि मुझे ये काम आज ही करना है, ये काम मुझे आज ही करना पड़ेगा, दैट मीन्स हम एक्सटर्नल फोर्स के थ्रू बोल रहे हैं तो Have to बोल देंगे, और हम नॉर्मल सी नॉर्मल एक उसमें बोल रहे हैं कंपल्शन टाइप में तो हम क्या यूज़ कर लेंगे, Must यूज़ कर लेंगे। सिर्फ स्पीकिंग में डिफरेंस है, मीनिंग में कोई डिफरेंस नहीं आता है आपके पास, ठीक है। तो यहाँ पे जो है वो दोनों ही चीज़ें यूज़ हो सकती हैं।
क्लियर है सभी को? चलिए ग्रेट, ओके। तो एक चीज़ हमने इस यहाँ से ये समझा कि जब हमें प्रेजेंट टाइम की कंपल्शन को दिखाना था, जब हमने प्रेजेंट टाइम की कंपल्शन को दिखाना था तो हमने क्या यूज़ किया? Must यूज़ किया। और जब हमने पास्ट टाइम की कंपल्शन को दिखाना था तो हमने क्या यूज़ किया? Had to यूज़ किया। समझ में आया डिफरेंस कि जब हमने प्रेजेंट टाइम के कंपल्शन को दिखाया, ऑर्डर को दिखाया, तो हमने क्या यूज़ किया? Must यूज़ किया। लेकिन जब हम पास्ट टाइम के कंपल्शन को दिखा रहे थे तो हमने क्या यूज़ किया? Had to यूज़ किया। तो ये चीज़ ध्यान रखना, नोट कर लेना कि Must हम यूज़ किसके लिए करते हैं? प्रेजेंट के, प्रेजेंट की कंपल्शन को दिखाने के लिए, प्रेजेंट टाइम की कंपल्शन को दिखाने के लिए हम यूज़ करते हैं। और हैड जब हमें पास्ट की कंपल्शन दिखानी है, पास्ट टाइम की कोई कंपल्शन दिखानी है, तो उसके लिए हम क्या यूज़ करते हैं? Had to यूज़ करते हैं। ठीक है, तो एक सेंटेंस लिखिए स्टूडेंट्स, आपको बताना है कि वहाँ हम Must यूज़ करेंगे या फिर Had to यूज़ करेंगे। ओके, तो लिखिए sentence, he told me that, he told me that he must या फिर had to do that work. He told me that he must या फिर had to do the that work. देखिए सेंटेंस को, फिर सॉल्व कीजिए, फिर एक्सप्लेनेशन देखते हैं। ठीक है, तो देखिए अगर हम बोले ही टोल्ड मी that, उसने मुझे बताया, ठीक है, उसने मुझे कहा कि उसे ये काम करना पड़ा या उसे ये काम करना था। तो अब देखो हम पास्ट के कंपल्शन की बात कर रहे हैं, क्योंकि सेंटेंस पास्ट में चल रहा है, हम पास्ट के कंपल्शन की बात कर रहे हैं। अभी हमने बात की थी कि पास्ट टाइम की अगर हमें कंपल्शन को दिखाना है तो हम Must यूज़ नहीं कर सकते, क्या यूज़ करेंगे? Had to हमें यूज़ करना पड़ेगा। कब? जब हमें पास्ट टाइम की कंपल्शन को दिखाना है। क्लियर है पहला पॉइंट? ठीक है, ग्रेट। दूसरा मैं क्या कहना चाह रही हूँ कि आप Must को भी यूज़ कर सकते हैं पास्ट में, Must को भी आप यूज़ कर सकते हैं पास्ट टाइम के लिए यूज़ कर सकते हैं। ये लिख लेना स्टूडेंट्स, Must को भी आप पास्ट टाइम के लिए यूज़ कर सकते हैं, लेकिन कब, वो लिख लीजिए कि पास्ट टाइम में आप Must को कब यूज़ कर सकते हैं, जब वो या तो क्या दिखा रहा है, अजम्पशन, जो हमने अभी थोड़ी देर पहले पढ़ी थी कि अगर वो क्या दिखा रहा है, अजम्पशन दिखा रहा है, तो आप Must यूज़ कर सकते हैं। पास्ट टाइम में भी हम अजम्पशन की बात कर रहे हैं तो आप क्या यूज़ कर सकते हैं, Must यूज़ कर सकते हैं। या फिर जैसे लिख रही हूँ वैसे ही लिखना, किसी की ज़रूरत को दिखाए, अगर हम किसी की ज़रूरत को दिखा रहे हैं किसी की ज़रूरत को दिखाना, अगर हम किसी की ज़रूरत को दिखा रहे हैं तो उसके लिए भी पास्ट टाइम के लिए हम क्या यूज़ कर सकते हैं, Must यूज़ कर सकते हैं। तो अगर आपके पास ये दो सिचुएशन है, ये दो सिचुएशन है तो आप पास्ट टाइम में भी क्या यूज़ कर सकते हैं, Must यूज़ कर सकते हैं। लेकिन अगर आप पास्ट टाइम में कंपल्शन को दिखाना चाहते हैं तब आप Must यूज़ नहीं कर सकते, तब आपको क्या यूज़ करना पड़ेगा, Had to यूज़ करना पड़ेगा। लेकिन आप अजम्पशन या फिर किसी की ज़रूरत को दिखा रहे हैं तो उस टाइम में आप पास्ट टाइम में Must ही यूज़ करेंगे, आप Had to यूज़ नहीं कर सकते, ये मैं बोलना चाह रही हूँ, ठीक है। तो एग्जाम्पल के थ्रू देखेंगे इसको कि एग्जाम्पल लिखते हैं, उससे आपको समझ में आ जाएगा कि क्या कहना चाह रही हूँ, ठीक है। फॉर एग्जाम्पल अगर मैं बोलूँ कि he told me that, he told me, he told me that she must be joking, ठीक है, जो हमने थोड़ी देर पहले लिखा था, जब हमने खाली लिखा था कि she must be joking, उसका मतलब क्या था कि भाई तुम मजाक कर रहे हो, तुम पक्का मजाक कर रहे हो, ठीक है, ओके। लेकिन अब मैंने देखो सेंटेंस किसमें शुरू कर दिया स्टूडेंट्स, पास्ट में शुरू कर दिया कि ही टोल्ड मी दैट, उसने मुझे बताया, उसने मुझे कहा कि she must be joking. अब Had to थोड़ी ना कर देंगे हम, कोई कंपल्शन थोड़ी ना कर रहे हैं, हम कोई कंपल्शन थोड़ी ना कर रहे हैं, किसी ऑर्डर की बात थोड़ी ना कर रहे हैं कि हमें Must की जगह पे Had to करना पड़ेगा। अब हम तो अजम्पशन की बात कर रहे हैं, किसकी बात कर रहे हैं, अजम्पशन की बात कर रहे हैं। तो जब भी हम अजम्पशन की बात कर रहे हैं लेकिन सेंटेंस में चीज बात किसकी हो रही है, पास्ट की बात हो रही है, तो यहाँ पे स्टूडेंट्स Must ही करेक्ट होगा। अगर आप यहाँ पे एक ही रूल रटने के बाद तो आप यही करेंगे, अगर खाली बुक में आपने एक ही रूल पढ़ा, ठीक है, वैसे दिया भी नहीं होता है बुक्स में, लेकिन अगर मान लो बुक में दिया भी हुआ है तो आपने ये रूल रट लिया तो यहाँ पे वो रूल फेल हो जाएगा, ठीक है। तो आपको ये चीज़ ध्यान रखनी है कि जब आप बात करेंगे अजम्पशन की पास्ट पे तो आपको Must को Must ही रखना पड़ेगा, फिर आप उसको Had to नहीं कर सकते, क्योंकि यहाँ पे हम किसी कंपल्शन को नहीं दिखा रहे हैं। क्लियर है चीज़, समझ में आया, ठीक है। तो ये चीज़ आपको ध्यान रखनी है, नोट कीजिए, फिर अगला एग्जाम्पल लिखते हैं हम लोग। क्लियर है? चलिए एग्जाम, नेक्स्ट एग्जाम्पल देखिए। अगर मैं बोल दूं कि the doctor, the doctor told the patient that she must take proper rest. She must take proper rest. The doctor told the patient that she must take proper rest. ठीक है, तो अब देखिए हम क्या कर रहे हैं, किसी की ज़रूरत को दिखा रहे हैं। उसकी ज़रूरत क्या है कि उसे प्रॉपर रेस्ट जो है वो करना चाहिए। अब डॉक्टर ने उसको सजेस्ट किया है, ठीक है, डॉक्टर ने उसको, डॉक्टर उसके लिए कंपल्शन भी कर सकता है, एक स्ट्रॉन्ग वे में भी सजेशन दे सकता है कि भाई आपको आराम करना चाहिए, वरना आपको कहते हैं ना कि आप आराम कर, आपको आराम करना चाहिए, नहीं तो आपको एडमिट करना पड़ेगा, या फिर क्या कहते हैं कि आप अपना ध्यान रखो वरना नौबत क्या आ गई है कि आपको एडमिट करना पड़ेगा, वही चीज़ है। तो हमने क्या किया, अब हम Had to नहीं करेंगे यहाँ पे, क्योंकि हम किसी की ज़रूरत को दिखा रहे हैं और उसकी ज़रूरत क्या है कि भाई उसे प्रॉपर रेस्ट जो है वो करना चाहिए। तो हमने यहाँ पे Must कर लीजिए, कर लिया, क्योंकि डॉक्टर ऐसे तो है नहीं कि उसको ऑर्डर दे देगा भाई तुम्हें ये काम करना, वो उसके सिर पे थोड़ी ना करेगा या अगले दिन वो चेक थोड़ी ना करके आएगा उसको जाके। तो वो एक सजेशन ही दे रहा है, पर सजेशन देने का अगर उसने Must यूज़ किया है तो उसका वे कैसा है, स्ट्रॉन्ग वे है। ये चीज़ आपको समझने की ज़रूरत है, ठीक है। तो उसका जो वे है डॉक्टर का कहने का, अगर उसने Must यूज़ किया है तो कैसा वे है, स्ट्रॉन्ग वे है। आप यहाँ पे अगर शुड कर देते तो भी गलत नहीं होता, दैट मीन्स उसने कैजुअली छोड़, कैजुअली नॉर्मल वे में कह के छोड़ दिया कि आप एडवाइस दे दी उसको, सजेशन दे दिया एक नॉर्मल वे में कि भाई आपको आराम करना चाहिए, ठीक है। अगर नहीं आराम करेगा तो अगले दिन आके एडमिट हो जाएगा, इतनी ही तो बात है ना, ठीक है। तो ये चीज़ है, आप Must भी गलत नहीं होगा, शुड भी गलत नहीं होगा, लेकिन सेंस चेंज हो गई। Must है दैट मीन्स सजेशन है, लेकिन स्ट्रॉन्ग वे में। शुड बोला हमने दैट मीन्स नॉर्मल वे में सजेशन है, लेकिन आप यहाँ पे Had to यूज़ नहीं कर सकते, Had to यूज़ नहीं कर सकते, क्योंकि यहाँ पे हम कंपल्शन नहीं दिखा रहे, एक सामने वाले की ज़रूरत को दिखा रहे हैं। तो दोनों ही चीज़ों में आपको ध्यान रखना है कि जब आप अजम्पशन की बात कर रहे हैं या फिर किसी की ज़रूरत को दिखाना चाह रहे हैं तो उस केस में आपको क्या करना पड़ेगा, Must ही को Must ही रखना पड़ेगा, आप उसको Had to में यूज़ नहीं कर सकते। अगर किसी और मॉडल की गुंजाइश है कि किसी और मॉडल को आप सेंटेंस में यूज़ कर सकते हैं तो यूज़ कीजिए, कोई दिक्कत नहीं है उसके अंदर, ठीक है। तो नोट कीजिए इसको, फिर बात आगे करते हैं। क्लियर है सभी को? चलिए नेक्स्ट सेंटेंस देखिए। अब अगर मैं नेक्स्ट नेक्स्ट सेंटेंस की आपको बात करूं, ये एग्जाम एग्जाम में बुक्स में आपको बहुत ज़्यादा मिलता है ये क्वेश्चन। अगर मैं आपको बोलूं कि वन शुड या फिर Must keep one's promise, one should keep one's promise, ठीक है। तो नॉर्मली हमें ये लिख के दे दिया जाता है one should keep one's promise या फिर वन Must, Must तो बहुत ही कम देखा होगा आप लोगों ने बुक्स में। तो अगर हम बात करें तो यहाँ पे शुड भी करेक्ट है और Must भी करेक्ट है, यहाँ पे शुड भी करेक्ट है और Must भी करेक्ट है, क्योंकि हम किसी के लिए एडवाइस भी बोल सकते हैं, एक नॉर्मल सजेशन भी दे सकते हैं, एक स्ट्रॉन्ग वे में भी सजेशन दे सकते हैं या ऑर्डर भी दे सकते हैं, ठीक है, या फिर स्ट्रॉन्ग वे में सजेशन ही मान लीजिए इसको। तो बात करते हैं हम एग्जाम में कि अगर एग्जाम में ये सेंटेंस आ रहा है तो हम क्या करेंगे, तो हम क्या करेंगे, शुड और Must दोनों सही हैं तो हम क्या करेंगे। तो स्टूडेंट्स ध्यान रखना, प्रायोरिटी आपको Must को देनी है। अगर आपके पास एग्जाम में दोनों ही गिवन है, सही तो दोनों ही हैं, एरर करेक्शन में नो एरर, एरर करेक्शन में कोई एरर नहीं है, लेकिन यही सेंटेंस आपके पास किस में आ जाए, फिलिंग द ब्लैंक्स में आ जाए, और ऑप्शन में आपको दोनों गिवन है, शुड भी गिवन है और Must भी गिवन है। इस केस में हम क्या करेंगे, तो इस केस में हम करेंगे Must को पहली प्रायोरिटी देंगे। अगर Must गिवन नहीं है ऑप्शंस में देन हम शुड करके आएंगे, ठीक है। तो अगर दोनों ही गिवन है तो हम प्रायोरिटी किसको देंगे, Must को प्रायोरिटी देंगे, ठीक है। दैट मीन्स कि हम स्ट्रॉन्ग वे में ये बात कहना चाह रहे हैं कि भाई हर किसी को अपने प्रोमिसेस जो हैं वो पूरे करने चाहिए, ठीक है, पूरे करने चाहिए। तो हम प्रायोरिटी किसको देंगे, Must को देंगे, ठीक है स्टूडेंट्स। नोट डाउन जरूर करते रहना साथ साथ, वरना आपको दिक्कत हो जाएगी, ठीक है। एक और सेंटेंस लिखिए, वी वी Must या फिर have to pay the tax, we Must या फिर have to pay the tax, otherwise the department, otherwise the department may penalizes us. Penalize का मतलब क्या होता है, पेनल्टी, ठीक है, पेनल्टी लगाना, हमें पेनलाइज कर सकती है। देखिए अगर मैं बात करूं तो आप लोग देखिए Must लगाएंगे या Have to लगाएंगे, क्या यूज करेंगे, वी Must या फिर have to pay the tax otherwise the department may penalise us, ठीक है। अब ये तो नहीं बोल सकते ना हम खुद के लिए कि वी Must, खुद को ऑर्डर नहीं दे सकते या खुद के लिए ये बात नहीं बोल सकते। तो दूसरा हमें क्या करना पड़ेगा कि we have to pay the tax, हमें फोर्स्ड एक्शन के साथ ये बात बोलनी पड़ेगी कि हमें टैक्स देना ही पड़ेगा, अदरवाइज जो डिपार्टमेंट है वो क्या करेगा, हमें पेनलाइज कर देगा, हमारे ऊपर पेनल्टी लगा देगा। तो यहाँ पे स्टूडेंट्स अगर ध्यान देंगे तो Must जो है वो गलत हो जाएगा। यहाँ पे आपको क्या करना पड़ेगा, Have to करना पड़ेगा, क्योंकि आपको पता है टैक्स दे के कोई खुश थोड़ी ना होता है, टैक्स दे के कोई खुश नहीं होता, ठीक है। तो दैट मीन्स कि अगर हम वी की वी की बात करें, अगर डिपार्टमेंट अगर डिपार्टमेंट ये रूल्स अपने रूल्स में डाल देता तो, तो वो तो Must यूज़ करेगा, वो आपको Have to नहीं बोलेगा, ठीक है, क्योंकि उसने तो ऑर्डर बना दिया, वो आपको पेनलाइज कर देगा। लेकिन अगर हम ये बा, हम बात ये खुद बोल रहे हैं, पीपल बोल रहे हैं, पर्सन्स बोल रहे हैं, तो हम क्या यूज़ करके बोलेंगे, Have to use करके बोलेंगे इस चीज़ को, क्योंकि टैक्स देके कोई कुछ नहीं होता। तो दैट मीन्स कि ये एक एक्सटर्नल फोर्स है, एक फोर्स्ड एक्शन है कि भाई हमें टैक्स देना पड़ेगा, अदरवाइज डिपार्टमेंट क्या कर देगी, हमें पेनलाइज कर देगी, ठीक है। तो ये आपको सेंटेंस के मीनिंग, सेंटेंस के सेंस को समझने की ज़रूरत है, उसी के थ्रू ही आप MODALS को करेक्ट कर पाएंगे, ठीक कर पाएंगे। लेकिन अगर आपने MODALS को रटने की कोशिश की तो रटने में जो है आपके जो क्वेश्चन है वो गलत हो जाएंगे। तो हमेशा मीनिंग अपने डेली लाइफ से उसको रिलेट करो और उस क्वेश्चन को सॉल्व करने की कोशिश करो कि हाँ इस सेंस, इस जो सेंटेंस है उसका मीनिंग क्या निकल के आ रहा है हमारे पास, या सेंटेंस क्या कहना चाह रहा है, तो वहाँ पे उस टाइम पे प्रॉपर मॉडल जो है वो कौन सा यूज़ हो सकता है, ये चीज़ें आपको देखनी पड़ेंगी। लेकिन अगर MODALS के लिए आप रूल्स रटेंगे तो आप हमेशा फंसते चले जाएंगे, ये बात मैं आपको पहले बता रही हूँ, ठीक है। तो इसको नोट कीजिए, यहाँ से आपको चीज़ें जो हैं वो अच्छे से समझ में आएंगी कि किस तरीके से हमें कौन सा यूज़ करना है मॉडल और कौन सा नहीं। ऐसे ही अगर देखो, अगर मैं बोल दूँ a soldier, a soldier must या फिर Must या फिर should fight for his country, for his country. A soldier must या फिर should fight for his country. एक सोल्जर को जो है अपनी कंट्री के लिए लड़ना है। अब शुड देखो, शुड में भी हमने ड्यूटी पढ़ा था, कैसी ड्यूटी थी हमारी, मॉरल ड्यूटी की हमने बात की थी, ठीक है। अब मुझे बताइए क्या यहाँ पे शुड यूज हो सकता है? अब शुड यूज करेंगे दैट मीन्स वो तो मॉरल ड्यूटी है। अब सोल्जर को अगर हम मॉरल ड्यूटी कहेंगे तुम्हें अपनी कंट्री के लिए लड़ना चाहिए, और मान लो किसी के किसी कंट्री के साथ लड़ाई हो गई, वॉर हो गई, तो वो तो कहेगा भाई ये तो मेरी मॉरल ड्यूटी है, मेरा तो मन नहीं कर रहा, मैं तो घर जा रहा हूँ, मैं तो नहीं लड़ूंगा, उसको डर लग गया तो भाई मेरा तो मन नहीं है लड़ने का, तो मैं तो घर जा रहा हूँ, ठीक है। जैसे हम बोल रहे थे कि you should respect your elders, ठीक है, हम किसी के ऊपर थोप नहीं सकते, मॉरल ड्यूटी है, उसका नैतिक कर्तव्य है, ठीक है, कि उसे ये काम करना चाहिए। लेकिन यहाँ पे तो हमें Must ही यूज़ करना पड़ेगा, उसके लिए ऑर्डर है, उसके लिए कंपल्शन है, ठीक है, उसकी एक ड्यूटी बनती है कंट्री के लिए, ठीक है। तो अगर यहाँ पे हम शुड लगाने लग गए ना, तो ज़्यादातर सोल्जर्स जो हैं कि भाई नहीं आज हमारा मन नहीं है, आज तो हम घर जाके बैठ रहे हैं, तो वो काम नहीं करना है। तो अब जैसे ही हमने मिलिट्री फोर्सेस की बात की, पुलिस की बात कर रहे हैं, तो हम यहाँ पे Must ही यूज़ करेंगे स्टूडेंट्स, यहाँ पे हम शुड यूज़ नहीं कर सकते, आपका सेंटेंस जो है वो गलत हो जाएगा, ठीक है। तो इन चीज़ों का आपको ध्यान रखना है और आपको ये समझ में आने की ज़रूरत है कि कब आपको Must यूज़ करना है, कब शुड यूज़ करना है, कब आप दोनों ही लगा सकते हैं, कब आप दोनों ही लगा सकते हैं। तो एज सोल्जर के केस में आप नहीं लगा सकते दोनों के दोनों को। जैसे मैंने ऊपर वाला एग्जांपल दिया उसमें आप, हमने अभी तक सीखा था कि Must और Have to से मीनिंग चेंज हो रहा है, ठीक है, मतलब सिर्फ हमारे सेंस में चेंज आ रहा है, थोड़ा बहुत मीनिंग जो है वो सेम रहता है, लेकिन ऐसा नहीं है ऊपर वाले सेंटेंस में आप Must यूज़ नहीं कर सकते, आपको Have to ही यूज़ करना पड़ेगा। तो आपको हमेशा ही मैं, मैं बार बार बोल रही हूँ कि आपको सेंटेंस का मीनिंग तो जो है वो देखना ही पड़ेगा, उसी से आपको आइडिया आएगा कि आपको वहाँ पे आप दोनों यूज़ कर सकते हैं या सिर्फ आपको एक ही यूज़ करना पड़ेगा, ठीक है। और इतनी डिटेल में ये चीज़ें मैं आपको क्यों बता रही हूँ, अगर आपके पास एरर करेक्शन आ रहा है, एरर करेक्शन आप फिर भी सॉल्व कर देते हैं, ठीक है, क्योंकि वहाँ पे आपको उसके जगह पे कुछ और फिल नहीं करना पड़ता। लेकिन अगर आपके पास question students filling the blanks में आ जाएगा ना, या फिर सेंटेंस इंप्रूवमेंट में आ जाएगा, तो वहाँ पे आप फंस के खड़े हो जाएंगे फिर, क्योंकि वहाँ पे आपको ये नहीं पता होगा कि इसको हटा के फिर मैं चार ऑप्शन जो गिवन है उसमें से क्या टिक करूँ। तो वो चीज़ भी आपको समझ में आनी चाहिए कि अगर ये नहीं आ रहा तो इसकी जगह पे हमें क्या, कौन सा मॉडल, क्या चीज़ हम वहाँ पे फिल कर सकते हैं, ठीक है। तो इस चीज़ का आपको ध्यान रखना है। तो यहाँ पे अब इस soldier have to fight for his country ये भी नहीं हम कर सकते, क्योंकि एक्सटर्नल फोर्स थोड़ी ना है, एक्सटर्नल फोर्स थोड़ी ना है कि भाई तुझे लड़ना पड़ेगा, तेरी इच्छा है चाहे नहीं है तुझे लड़ना पड़ेगा, हम इस तरीके से नहीं बोलते। तो एक तरह ड्यूटी ही शो करते हैं, लेकिन ये मॉरल ड्यूटी नहीं है, उसका, उसकी ड्यूटी ही बनती है कंट्री के लिए, ठीक है। तो मॉरल ड्यूटी आपको पता है नैतिक कर्तव्य जो होते हैं हमारे कि we should respect our elders, we should love our country, ये सब चीज़ें वो मॉरल ड्यूटी होती है हमारी, ठीक है। तो इन चीज़ों का आपको ध्यान रखना है, नोट कीजिए, फिर बात करते हैं।
क्लियर है चीज़ें? ठीक है, तो मेरी तरफ से जो Must है आपका कंप्लीट है, लेकिन फिर भी अगर आपको कोई डाउट आ रहा है, कहीं पे लेक्चर में कोई डाउट आया है, तो आप कमेंट सेक्शन में मुझे बता सकते हैं। जिन स्टूडेंट्स ने चैनल को सब्सक्राइब ना किया हो तो वो चैनल को सब्सक्राइब कर लें। आप मुझे फेसबुक पेज पे भी फॉलो कर सकते हैं, फेसबुक पेज भी मेरा English by milan singh के ही नाम से है, ठीक है। और अगर आपको वीडियो अच्छी लगी है तो लाइक का बटन ज़रूर प्रेस करें, और नहीं लगी है तो आप डिसलाइक भी कर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। तो स्टूडेंट्स पढ़ते रहिए, रूटीन में पढ़ते रहिए। आज आपका लेक्चर थोड़ा ज़्यादा दिनों के बाद लेक्चर आया है, तो थोड़े से कुछ फैमिली इश्यूज़ हो गए थे, उस वजह से आपके लेक्चर में डिले हो गया है, लेकिन आगे से अब लेक्चर डिले नहीं होंगे, आपको कंटिन्यू में लेक्चर्स मिलेंगे, तो इसलिए चैनल के साथ बने रहिए, ठीक है, और पढ़ते रहिए। आपके बहुत सारे एग्ज़ाम्स आप आगे आ रहे हैं, ठीक है। स्टूडेंट्स को ये है यूपीएस, यूपीएससी का एग्ज़ाम आ रहा है, आपका एचसीएस का एग्ज़ाम आ रहा है, तो आप उसके लिए जो इंग्लिश में आपको करा रही हूँ that is more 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 than sufficient है, क्योंकि मैं आपको चीज़ें इतने बेसिक से इतने एडवांस लेवल तक बता रही हूँ कि आप कोई भी एग्ज़ाम दीजिए, आपका ईजिली इंग्लिश का पेपर निकलेगा, ठीक है स्टूडेंट्स। तो पढ़ते रहिए, बाकी की बातें हम नेक्स्ट लेक्चर में करेंगे। ओके, थैंक यू क्लास।